नमस्कार प्यारे बच्चों, जैसा कि आज आप आपकी मोबाइल की स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज मैं तमाम वो खबरें आपको दिखाने वाला हूं जो इंडिया पोस्ट ऑफिस GDS भर्ती के फर्जीवाड़े को लेकर के है एंड GDS की विभिन्न प्रकार की जो खबरें लेटेस्ट बन रही है वो सबको मैं दिखाने जा रहा हूं। जैसा कि आप लोग अपनी आंखों से देख पा रहे होंगे, यहाँ यहाँ पर साथियों abhishek classes ये का ये टेलीग्राम है और यहाँ पर अब तक अठारह हजार प्लस स्टूडेंट्स ज्वाइन हो चुके हैं। जैसा कि साथियों टेलीग्राम चैनल पर आपको दिखाई दे रहा है वो तमाम न्यूज़ पेपर की खबरें एंड अदर जो स्रोत से खबरें आई है वो मैंने टेलीग्राम चैनल पर आज एक नवंबर को अपलोड कर दी है। तो जो जो कैंडिडेट्स टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हो पाए हैं उन सभी के लिए मैं यही कहूंगा कि एक बार आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए ताकि आपको विभिन्न प्रकार की वो खबरें मिले जो यूट्यूब से हटकर होती है। साथियों आज मैं पूरी की पूरी जानकारियां इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। कौन सी वो आज की खबर है, एक एक करके सारी खबर देखते हैं। ये फर्स्ट नवंबर का फर्स्ट आपका खबर है, इसमें साफ साफ वो दिखाई दे रहा है, आप आसानी से देखिए कि कोरोना में सौ में से सौ फीसदी मिल गए हैं और इनकी तो किस्मत खुल गई कोरोना के कारण। ये खबर साफ साफ कह रही है कि हरियाणा और इधर पंजाब, दिल्ली, इधर से क्या है बच्चों के बिना परीक्षा दसवीं में पास करके और हंड्रेड परसेंट बना दिए थे कोरोना टाइम के दौरान। स्कूल वालों ने बोर्ड को जो प्रैक्टिकल देख करके नंबर भेजे, बोर्ड ने उसी के अनुसार मार्कशीट भेजकर जो है यहाँ पर दी। और आपको बता दूं ऐसे साठ हजार बच्चे हैं जो सौ फीसदी अंक लेकर बैठे हैं। तो ये क्या करते हैं, GDS की जब भर्ती आती है तो फॉर्म अप्लाई करते हैं और ये हंड्रेड परसेंट नंबर वाले अपने राज्य में तो फॉर्म भरते ही भरते हैं, उसके अलावा अदर राज्यों में जाकर के भी ये लोग फॉर्म भरते हैं, तो वहां के जो लोकल बच्चे हैं उनकी भी सीटें छीनते हैं। तो ये कोरोना काल में जो सौ फीसदी अंक वाले हैं इनके ऊपर कुछ ना कुछ एक्शंस यहाँ पर होना चाहिए। मेरे ख्याल से एक्शंस नहीं, आ, ये बच्चे कहते हैं कि एक्शंस हो, लेकिन मैं चाहता हूं कुछ नियम में बदलाव हो, इनके लिए रिजर्व कुछ सीट आए, नहीं तो साठ हजार बच्चे बहुत होते हैं, ऐसे तो हर साल ये सभी सीटों को खा जाएंगे। पहली खबर ये है साथियों। दूसरी है टॉपर नहीं पढ़ पा रहे, चिट्ठियों पर लिखे पते बन गए ग्रामीण डाक सेवक। देखिए साथियों GDS की भर्ती ले ली है, लेकिन आपको बता दूं GDS का जो काम क्या होता है, डाकों की डिलीवरी करना। अब डाकों के डाक चिट्ठियों पर जो एड्रेस लिखा होता है, जो पता लिखा होता है, उसको पढ़ नहीं पा रहे तो फिर वो डाक डिलीवरी कहाँ करने जाएंगे। ये एक चौंकंदित तथ्य सामने आया है साथियों। और मैं बता दूं कि ये वही बच्चे हैं जो हंड्रेड परसेंट वाले हैं, ठीक है, और इनसे चिट्ठियों पर पते तक नहीं पढ़, पढ़, पढ़ा जा रहा। ये वही है जो बिना एग्जाम्स डायरेक्ट प्रमोट हुए टेंथ से इलेवेंथ क्लास में, एंड इनमें से बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो साथियों फर्जी तरीके से मार्कशीट बनाने वाले हैं। तो ये खबर साफ साफ कह रही है कि ऐसा मामला सामने आया है, एक बहुत बड़ा गिरोह पकड़ा गया है और ये पंजाब हरियाणा में सक्रिय है। आपको बता दूं पंजाब और हरियाणा सर्किल्स की जो कट ऑफ है वो हंड्रेड परसेंट जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण एक ये भी है साथियों, ठीक है। तो एक तो कोरोना और दूसरा ये फर्जीवाड़ा, ठीक है। नेक्स्ट खबर देखते हैं। छत के नीचे दो सौ सेवाएं उपलब्ध करा रहा है डाकघर। तो ये भारतीय डाक विभाग का बहुत बड़ा योगदान है। भारत देश के अंदर दो सौ प्रकार की वो सुविधाएं मुहैया करा रहा है भारतीय डाक विभाग, चाहे वो इंश्योरेंस हो, चाहे वो बैंकिंग की सुविधाएं हो, चाहे सरकारी योजनाओं का रजिस्ट्रेशन हो, सभी प्रकार के पार्सल देश और विदेश में डिलीवरी करना हो, सभी प्रकार के लोन सहित दो सौ प्रकार की ऐसी सुविधा उपलब्ध हो रही है भारतीय डाक विभाग में। और बेटियों के लिए आत्मनिर्भर बनाने के लिए विभिन्न प्रकार की योजनाएं जो आती है भारत सरकार के द्वारा, तो डाक विभाग से कहीं ना कहीं उनका लाभ उठा सकते हैं। पासपोर्ट बनाना हो, आधार कार्ड बनाना हो, विश्वकर्मा योजना का लाभ लेना हो, सूर्य घर योजना का रजिस्ट्रेशन कराना हो, विभिन्न प्रकार की ऐसी सुविधाएं हैं जो भारतीय डाक विभाग मुहैया करा रहा है। इससे पता चलता है साथियों कि आने वाले टाइम में भारतीय डाक विभाग का कवरेज बढ़ रहा है, कर्मचारियों की आवश्यकता होगी और विभिन्न प्रकार के पदों पर GDS सहित M T I postman, mail guard की दसवीं पास भर्तियां भी आएगी साथियों। नेक्स्ट ये खबर है साथियों आ, कि योगदान के आ, नाम पर पैसा नहीं देने पर ग्रामीण डाक सेवक को पिटाई, प्रधान डाकघर में कथित रूप से अधिकारियों के शोषण से तंग होकर कर्मी आत्महत्या कर रहे। साथियों तो ये तो खबर है कि आ, जो अधिकारी है टॉर्चर करता है, टारगेट बनाता है, ये तो बार बार खबर आती रहती है। ग्रामीण डाक सेवकों के ऊपर हमेशा ये शोषण होता आ रहा है, तो ये सबसे बड़ा एक कारण ये भी है साथियों, ठीक है। नेक्स्ट है पोस्ट ऑफिस ने ग्राहक को नहीं लौटाए पचास पैसे, अब हर्जाने में देने होंगे पचास हजार रुपए। देखिए साथियों, जब बात आती है कोर्ट पर आ, तो बड़ा ही मामला फैल जाता है। जैसा कि आ, एक उपभोक्ता था, उसने यू पी आई से पेमेंट लेने से आ, कहीं उसने यू पी आई से पेमेंट लेने को बोला, लेकिन यू पी आई से पेमेंट लेने को इनकार कर दिया। पोस्ट ऑफिस ने ग्राहक को नहीं लौटाए पचास पैसे, अब हर्जाने में देने होंगे पंद्रह हजार रुपए। देखिए एक पोस्ट ऑफिस को ग्राहक को पचास पैसे न लौटाने पर अब उसे पंद्रह हजार रुपए हर्जाने के तौर पर देने होंगे। ये मामला चेन्नई का है और दो हजार तेईस में लेटर पोस्ट ऑफिस पोस्ट करने के लिए ये पोस्ट ऑफिस गए थे। डाक शुल्क उनतीस पॉइंट पचास रुपए था, लेकिन उन्होंने तीस रुपए का भुगतान कर दिया। ठीक है, उन्होंने पोस्ट ऑफिस क्लर्क पचास पैसे मांगे तो उसने कहा कि सिस्टम राशि को तीस रुपए तक राउंड ऑफ कर देता है, ऐसे में पचास पैसे वापस नहीं दिए जा सकते। तो फिर मनसा ने इस पर यू पी आई से भुगतान करने की पेशकश की, लेकिन पोस्ट ऑफिस ने तकनीकी समस्याओं का हवाला देकर यू पी आई से पैसे लेने से इनकार कर दिया। इसके बाद मनसा ने उपभोक्ता आयोग में शिकायत दर्ज कर दी। दोनों पक्ष की दलीलें सुनने के बाद आयोग ने माना कि पोस्ट ऑफिस ने सॉफ्टवेयर की खराबी के कारण अधिक पैसे लिए। तो दोस्तों देखिए, हिम्मत होना आप में हिम्मत तो कुछ भी कर सकते हैं। यहां पर इसने हिम्मत दिखाई और ये उपभोक्ता आयोग में शिकायत करने गए। इसी प्रकार दोस्तों ये तो पचास पैसा है, एक भी पैसे की कोई गड़बड़ी करता है ना सरकारी कर्मचारी सरकारी विभाग में, तो आप उसकी बाकायदा शिकायत करोगे तो एक दिन आपको भी इसी तरीके का फायदा होगा। लेकिन आप लोग क्या है, डरते हो। अब इसने हिम्मत दिखा ली तो पंद्रह हजार रुपये आ गए। आप लोग सोचते क्या यार पचास पैसे की बात है, ये तो पचास पैसे का मामला है, बहुत सारे लोग बाग तो लाखों रुपए छोड़ देते हैं। तो ये सबसे बड़ा एक डर है, डर के मारे ये हो रहा है, तो नहीं होना चाहिए, हिम्मत जुटानी चाहिए। नेक्स्ट है दुमका डाकघर के पोस्टमैन ने कि आ, देखा, ये दोस्तों एक बहुत बड़ा प्रताड़ित का मामला है। जैसा कि मैं मेरे मुंह से इन शब्दों को नहीं बोलना चाहता, क्योंकि यहाँ पर इन शब्दों को बोलने के कारण मैं समझता हूँ कि यूट्यूब पर प्राइवेट पॉलिसी होने के कारण मैं समझता हूँ यूट्यूब की वीडियो जो मैं डालता हूँ उसको प्राइवेट कर सकता है, इसलिए यहाँ पर ऐसी मैं ये तमाम मुंह से नहीं बोलना चाहता। आप खुद इस खबर को टेलीग्राम चैनल पर डाल लेना। साफ साफ इसमें कहा गया है कि जो अधिकारी है वो पोस्टमैन के ऊपर दबाव डालता था, ठीक है। और ये पत्नी ने भी क्या बोला है आप खुद भी देख सकते हो इस चीज को। बाकी आप पूरी खबर टेलीग्राम पर एक बार इसको देख लेना। कोई भी अधिकारी से तंग होकर इस प्रकार से करता है तो मेरे ख्याल से गलत है। आपको जो है हिम्मत जुटानी चाहिए, अधिकारी से लड़ना चाहिए। इस तरीके से आप ऐसे नेगेटिव सोच करके इस तरीके से करोगे तो कैसे काम चलेगा। नेक्स्ट है ग्रामीण डाक सेवकों की अवैध बहाली में कहीं अफसर निशाने पर। अब देखिए दोस्तों, भाई डाक सेवक GDS की जो भर्ती चल रही है उसमें बहुत सारे डाक अधीक्षक हुए और भी अधिकारी हुए, उनकी भी कहीं ना कहीं मिली भगत चल रही है। तीन पॉइंट सैंतालीस लाख रुपए के साथ सी बी आई ने गिरफ्तार कर लिया, देख लो आप, ठीक है। तो ये अलग अलग डिविजन्स में क्या करते थे, आ, ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होता है ना GDS का, तो उसमें ये वेरिफिकेशन कर देते थे, ठीक है। तो ये थोड़ा ऐसा गलत है और नहीं होना चाहिए, वो भी ये खबर है साथियों, ठीक है। तो नेक्स्ट यह वही मामला है, तो इतने रुपए के साथ सी बी आई ने दबोच लिया है और मैं चाहता हूं ऐसे ही दबोचे जाए। ये GDS की भर्ती को पूरी तरीका से फर्जीवाड़े की ओर ले जाने की कोशिश करते हैं। इसी तरीके से आपकी GDS की जब मेरिट लिस्ट आती है उनका कट ऑफ हंड्रेड परसेंट जाता है, ठीक है। तो थोड़ा अच्छा लगा, ऐसा ही होना चाहिए। बाकी दोस्तों ये खबर भी एक भारतीय डाक विभाग के रिलेटेड है कि डाक विभाग ने रेलवे से डाक भेजना बंद किया, अब ट्रेन से नहीं रोड नेटवर्क से जाएगी चिट्ठियां, दो से तीन दिन चलेगी, जल्दी पहुंचेगी। तो ये अच्छा है, आपका रोड नेटवर्क रोड के थ्रू जाएगी तो कर्मचारियों की आवश्यकता होगी और फिर आपका GDS की वैकेंसी आएगी, तो ये अच्छी खबर है। बाकी डाक जलाने के आरोपी नहीं बात फोले, ओवरसीयर छुट्टी पर काम की घूस लेता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो छोटे छोटे कर्मचारी है वो डाक जला रहे हैं, तो उनसे पूछा कि आप लोग डाक को क्यों जलाते हैं, तो उन्होंने कहा कि हमारा जो अधिकारी है, जो ओवरसीयर है, वो क्या करता है, घूस लेता है हमसे, इसलिए हमको गुस्सा आ गया, हमने डाक जला दी है। ये भी एक मामला है। बाकी आप ये भी खबर देखिए, डाक नहीं आई क्योंकि डाकिए ने जलाई, अधजले मिले Aadhaar, PAN card, chequebook, join letter सही सैकड़ों डाक। तो ये मामला है कि फर्जीवाड़ा तो कहीं ना कहीं है ही साथियों। बाकी यहाँ भी कर्मचारियों के ऊपर भी फर्जीवाड़ा हो रहा है, बार बार रिश्वत मांगता है इनका अधिकारी। नेक्स्ट, दो के शैक्षणिक दस्तावेज मिले फर्जी, दो भाग गए। देखिए चारों की नियुक्ति निरस्त, सभी नियुक्तियों की जांच में जुटा विभाग। डाक विभाग पौड़ी को मिले नवनियुक्त डाक सेवकों के दस्तावेज की विभागीय जांच में दो डाक सेवकों के शैक्षणिक दस्तावेज फर्जी मिले हैं। दोनों ही उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, जबकि मध्य प्रदेश के दो डाक सेवक जांच का नाम सुनकर भाग गए हैं। चारों की नियुक्ति निरस्त कर दी गई है, अच्छी बात है। ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया संपन्न होने के बाद पौड़ी के डाक विभाग को एक सौ पैंसठ डाक सेवक मिले हैं। सतहत्तर नवनियुक्त डाक सेवकों ने पौड़ी मुख्यालय में आमद कराई। कहीं नवनियुक्त डाक सेवक हिंदी से भी ठीक से नहीं लिख पा रहे हैं, जबकि दस्तावेजों में छियानवे से सत्तानवे है। अच्छी बात है। देखिए दोस्तों, हिंदी तक लिख नहीं पाते और मार्कशीट में है छियानवे से सत्तानवे अंक। अब ये कैसे काम चलाएंगे बताओ, इनकी नौकरी भी लग जाएगी फर्जी तरीके से। तो फिर आपने देखा भी था खबर में अभी थोड़ी देर पहले कि चिट्ठियां तक पढ़ी नहीं जाएगी इनसे। ये मामला है दोस्तों, तो फर्जीवाड़ा है। बाकी इधर देखिए, चार सौ से अधिक डाक सेवकों का उत्तराखंड में काम करने से इनकार। उत्तराखंड के दुर्गम इलाके में दूसरे राज्यों के युवा अपनी सेवाएं नहीं देना नहीं चाहते। चयनित होने के बाद भी चार सौ से अधिक डाक सेवकों ने यहां काम करने से इनकार कर दिया। ऐसे में प्रदेश भर के डाकघरों में यह पद अगली भर्ती होने तक खाली रह सकते हैं। उधर डाक विभाग प्रदेश भर में इकतीस नए डाकघर बनाने की तैयारी कर रहा है। तो दोस्तों, बाहरी राज्यों के जो बच्चे हैं ना, जैसे उत्तराखंड, इधर पहाड़ी इलाके में नौकरियां लेते हैं तो वहां उनको दिक्कत आती है पहाड़ों में चढ़ने के लिए, क्योंकि उनको उतना एक्सपीरियंस नहीं होता। लेकिन लोकल जो बच्चे होते हैं उनको तो उनका तो रात दिन का काम है, तो वो पहाड़ों में भी दिन सक, चढ़ सकते हैं। और आपको पता होगा उत्तराखंड इधर क्या है, बड़े बड़े पहाड़ है, तो वहां पर क्या है, डाक की चिट्ठियां लेकर जाना पड़ता है। स्पीड पोस्ट के द्वारा जो भी चिट्ठियां आती है उनको डिलीवरी करना होता है। तो बाहरी राज्य के बच्चों को ए, मैं बता देता हूं, इतनी सैलरी भी नहीं मिलती और काम बहुत होता है, पहाड़ों पर चढ़ना, इधर उधर ये जाना। इस तरीके से ये मामला हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों, यहाँ पर रिक्वेस्ट ट्रांसफर को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी है, उसको लेकर आगे बात कर लेंगे। नेक्स्ट खबर है, पहाड़ के युवा ही होंगे डाक सेवक और पोस्ट मास्टर। तो ये भी एक आ, बहुत बड़ी खबर है। जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि अमर उजाला की खबर का गढ़वाल सांसद बलूनी ने किया संज्ञान, बोले पहाड़ के रोजगार और सम्मान के लिए रहूंगा प्रयास। देखिए यहाँ पर ये खबर है साथियों कि डाकघरों में ब्रांच पोस्ट मास्टर और डाकपाल के पद पर हरियाणा और पंजाब के युवाओं की नियुक्ति के मामले में गढ़वाल सांसद अनिल बलूनी ने अमर उजाला की खबर का संज्ञान लिया। उन्होंने कहा कि वह जल्द ही केंद्रीय संचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, आपको बता दूं ज्योतिरादित्य सिंधिया वर्तमान में केंद्रीय संचार मंत्री है, पहले अश्विनी वैष्णव थी, उनसे मुलाकात कर इस मामले का कोई न कोई समाधान कराएंगे। उनकी कोशिश रहेगी पहाड़ के युवा ही डाक सेवक और ब्रांच पोस्ट मास्टर के पद पर नियुक्त हो। देखिए ये सही है साथियों, अभी मैंने कहा था कि हरियाणा पंजाब से नौकरी लगने वाले इधर उत्तराखंड साइड नौकरी कर रहे हैं तो बाद में वो छोड़कर आ रहे हैं, तो फिर दिक्कत आती है ना। पहले से ही जब नियुक्ति की जाए तो लोकल बच्चे को ही वरीयता मिले कि जैसे कि पहाड़ी इलाके है इधर उत्तराखंड की साइड, तो उत्तराखंड में उत्तराखंड के ही लोकल बच्चे को इस तरीके से भर्ती का नियुक्ति मिलेगा मैं समझता हूं, तो वो काम भी अच्छा करेंगे, उनको नॉलेज भी रहेगा। तो इस ये खबर ये कह रही है, ठीक है।
डटकर खड़े हैं डाकघर। आपको बता दूं ये आपके डाकघर को लेकर के एक शानदार खबर है, एक मोटिवेशन है और हमें ये अच्छा लगा कि भारत देश के अंदर भारतीय डाकघर इतना मजबूत हो रहा है और ये भारतीय प्रधान डाकघर नई दिल्ली का आप कार्यालय देख सकते हो। ठीक है, बाकी खबर आप टेलीग्राम चैनल पर देख लेना। डाक सेवक के पदों पर मूल निवासी को मिले वरीयता, तो बिल्कुल ये होना चाहिए, ऐसा मूल निवासी को वरीयता मिले और मैं समझता हूँ वरीयता मिलेगी तो ये अच्छा काम होगा। हिंदी लिखनी आती नहीं है और उत्तराखंड में बन गए डाक सेवक, बताइए। फर्जी तरीके से डाक सेवक बने छह के खिलाफ केस दर्ज, बारह सौ पदों पर ज्यादातर अभ्यर्थी पंजाब, हरियाणा व अन्य राज्यों के हैं। ये साथियों मैंने पहले भी कहा था, पंजाब हरियाणा इधर क्या है, गिरोह सक्रिय है, फर्जी मार्कशीट बनाता है और फर्जी मार्कशीट में छियानवे से और हंड्रेड परसेंट मार्क्स डाल देता है। अब फर्जी मार्कशीट बनाने वाला कैंडिडेट नौकरी तो लग जाता है, लेकिन नौकरी लग जाने के बाद वो काम किस तरीके से करता है वो आपको आज ये खबर में देखने को मिल रहा है कि हिंदी लिखनी नहीं आती, अब ये क्या नौकरी करेंगे इस तरीके से, तो ये भारतीय डाक विभाग को ले डूबेंगे साथियों। तो मैं समझता हूँ जो भी फर्जीवाड़ा कर रहा है उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो और ऐसे बच्चों को नौकरी ना दी जाए। और जो मेहनती बच्चा है, चाहे उसकी फिफ्टी परसेंट ही हो, लेकिन वो अच्छा पढ़ना जानता है तो उसको ही वरीयता मिले, न कि हंड्रेड परसेंट वाले को। ठीक है, पोस्ट ऑफिस में पंजाब हरियाणा के अभ्यर्थियों की नियुक्ति पर कांग्रेस ने उठाए सवाल, तो यही वही खबर है साथियों। इधर आपका है ना ये पंजाब हरियाणा इधर तो फर्जीवाड़ा हो रहा है, तो ऐसे के खिलाफ कहीं ना कहीं ये मामला हुआ है। प्रतापगढ़ में रिश्वत मांगने के आरोप में स्टेनो व पोस्टमैन पर मुकदमा। ये डाक विभाग के जो कर्मचारी है ना, ये भी नहीं मान रहे, ये रिश्वत लेते हैं। अगर मैं समझता हूं डाक विभाग के सभी कर्मचारी छोटे से लेकर बड़ा अगर रिश्वत ना ले तो इस तरीके से फर्जीवाड़ा ही नहीं हो, लेकिन ये नहीं मानने वाले, इनके खिलाफ और सख्त कार्रवाई होनी चाहिए साथियों। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों वो खबर और भी नेक्स्ट दोस्तों ये खबर है, पुलिस के आने से पहले फरार हुई फर्जी सर्टिफिकेट वाली दो महिलाएं। तो दो महिलाएं थी, दूसरे के सर्टिफिकेट पर नाम और आधार में करा लिया परिवर्तन और ये वेरिफिकेशन के लिए आई, लेकिन ये पकड़ में आ चुकी, पकड़ में आ चुकी तो पुलिस बुलाने की कोशिश की कमेटी ने, तब तक ये भाग निकली। अच्छा हुआ, अगर ये पकड़ में नहीं आती तो दो सीट मैं समझता हूं ये बेमतलब में ले लेती, और जो मेहनती बच्चा है चाहे वो फिफ्टी परसेंट साठ परसेंट वाला हो, उनको ये आ, नौकरी नहीं लेने देती, तो ये मामला अच्छा हुआ है। वैसे ये फरार हो चुकी है, इन पर एफ I R दर्ज हो चुका होगा मेरे ख्याल से, नहीं हुआ तो अच्छा है, लेकिन इनको नौकरी नहीं मिली। ठीक है, मैं अच्छा मुझे लगा नौकरी नहीं मिली तो। बाकी दोस्तों नेक्स्ट खबर आपको बताता हूँ, फर्जी दस्तावेज लगाकर डाक सेवक पद पर किया आवेदन, गिरफ्तार। देखिए फर्जी दस्तावेज उन्होंने लगाए, बाहरी राज्यों के सौ अभ्यर्थियों ने फर्जी प्रमाण पत्र से डाक विभाग में ली नौकरी, जांच में खुलासा। सत्यापन में हुआ खुलासा, यू पी के अट्ठावन आवेदकों ने दसवीं की फर्जी मार्कशीट से डाक विभाग में पाई नौकरी, फर्जी मार्कशीट से डाकघर में ली नौकरी, सात माह बाद भी एफ I R नहीं। पूरी खबर आप टेलीग्राम चैनल पर देख लेना। फर्जी प्रमाण पत्र देकर डाक विभाग में पाई नौकरी, आ, अब खानी पड़ेगी जेल की हवा। डाकघर में जब निकली भर्ती, टूट पड़े फर्जी मार्कशीट वाले, चौदह अभ्यर्थियों के खिलाफ धोखाधड़ी केस का दर्ज, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में हुआ खुलासा। देखिए साथियों, सबसे ज्यादा जो खुलासा होता है, आपको बता दूं, GDS में मेरिट लिस्ट में तो नाम आ जाता है, लेकिन इसका फर्स्ट डीवी होता है, फर्स्ट के बाद सेकंड डीवी होता है, लेकिन सेकंड डीवी तक वही कैंडिडेट्स पहुंच पाता है जिसका फर्स्ट डीवी सक्सेसफुली होता है। लेकिन ज्यादातर मामला जो होता है, फर्जीवाड़ा जो पकड़ में आ जाता है वो फर्स्ट डीवी में पकड़ में आ चुका है। और ये जो तमाम खबरें मैंने आपको बताई, केवल एक ही चीज को लेकर है कि आपकी जो टेंथ की मार्कशीट है ये रियल होनी चाहिए। फर्जी तरीके से मैं समझता हूं कोई भी हंड्रेड परसेंट अंक लेकर के अगर नौकरी लेता है उसके खिलाफ इस प्रकार की कार्रवाई हो कि वो जिंदगी में अगली जब GDS की भर्ती आए उसमें फॉर्म ही ना डाले, उसको पूरी तरीका से निष्कासित कर दिया जाए। और एक रियल कैंडिडेट, चाहे उसकी टेंथ में थर्टी थ्री परसेंट हो, चाहे उसकी फोर्टी परसेंट हो, चाहे उसकी फिफ्टी परसेंट हो, उसको नौकरी मिले। ये थर्टी थ्री परसेंट वाला बच्चा इसने मेहनत से बनाया है, पढ़ाई करके बनाया है, और ये हंड्रेड परसेंट वाला इसने फर्जी तरीके से सौ परसेंट लिया है। तो मैं समझता हूं इससे बढ़िया तो थर्टी थ्री वाला कैंडिडेट ही अच्छा है, ताकि वो आगे चल के जब उसकी नौकरी लगे तो वो अच्छा काम करे। और मैं समझता हूं ऐसा ही होना चाहिए। तमाम वो खबरें आप हमारे आ, टेलीग्राम चैनल पर जुड़े और टेलीग्राम पर आप जो है पूरी जानकारियां ले पाओगे। आपको जो भी वीडियो मैं डालता हूं उन वीडियो का लिंक भी यहां पर प्रोवाइड करवा देता हूं। तो आप एक बार आप सभी से यही है कि टेलीग्राम चैनल पर आए एंड हमारी वेबसाइट पर भी आप लोग एक बार विजिट करें। Thank you, धन्यवाद। आज वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन मुझे ये जानकारियां देना था ताकि आपको एक आ, आपके आंखें तो खुले कि वास्तव में क्या हो रहा है, इस भर्ती में कट ऑफ ज्यादा क्यों जाता है, साठ सत्तर अस्सी नब्बे परसेंट वालों का नंबर क्यों नहीं आता है। ठीक है दोस्तों, तो लाइक करें और शेयर कर देना इस वीडियो को और प्यार और सपोर्ट दीजिए। Thank you, धन्यवाद।